नमस्कार दोस्तों, स्वागत है tech in Hindi YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आप telegram app यूज करो एंड अगर आप किसी को मैसेज भेज रहे हो एंड आप चाहते हो कि silent message भेजने के लिए, हो सकता है दूसरा पर्सन जिसको आप भेज रहे हो वो कहीं मीटिंग पे व्यस्त है, या तो फिर आप किसी आपका फ्रेंड को भेज रहे हो जो क्लास अटेंड कर रहा है या ऑनलाइन क्लास कर रहा है एंड आप चाहते हो कि उसको silent message भेजने के लिए, तो आप बिल्कुल आप telegram app से कर सकते हो। तो कैसे करना मैं इस वीडियो में आगे बताऊंगा। तो मेक श्योर दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल बेल आइकन उसको प्रेस करना ना भूले। गाइस देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना, सबसे पहले आपको telegram app को ओपन कर लेना है एंड telegram app ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जिसको मैसेज भेजना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे आ, कुछ लिख के टाइप करके भेजूंगा, जैसे मैं हाई लिख के भेजूंगा। अब देखिए यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपको यहाँ पे हैंड का जो साइन आ रहा है। तो आपको सिंपली क्या करना है, देखिए आपको silent message भेजने के लिए या आप schedule msg भी भेज सकते हो। तो आपको बता दूं यहाँ पे आप जो सेंड वाला ऑप्शन है इसके ऊपर तीन सेकंड तक आपको प्रेस करके रखना है एंड जैसे प्रेस करके रखोगे उसके बाद रिलीज कर दोगे, आप यहाँ पे देख पाओगे दो ऑप्शन आ रहा है, schedule message and send without sound. देखिए जैसे सेंड विदाउट साउंड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन आएगा कि आपने सेंड कर दिया बोल के, बट जो रिसीव कर रहा है इसको उसको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा एंड साइलेंटली रिसीव हो जाएगा। एंड सेम जो आप फोटो भेज सकते हो, फोटो के ऊपर सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है एंड देखिए send without sound and schedule. तो सेंड विदाउट साउंड में जैसे भेजोगे उसके पास चला जाएगा एंड बिल्कुल जो साइलेंटली जाएगा। एंड अगर आप चाहते हो कि शेड्यूल करने के लिए तो सिंपली आपको यहाँ पे कुछ भी टाइप करके भेजना है। एंड यहाँ पे देखिए schedule message, आप यहाँ पे मैसेज का टाइम शेड्यूल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे 52 हुआ है तो यहाँ पे मैं 53 कर दूंगा एंड देखिए सेंड टाइम सेंड टुडे 8:53, तो यहाँ पे सेंड हो जाएगा 8:53 पे शेड्यूल होके रखा है। तो इसी तरीके से आप schedule message एंड जो silent message आप अपना telegram app में सेंड कर सकते हो किसी पर्सन को। तो ऐसे दोस्तों आपको video पसंद आए एंड अगर video पसंद आए चैनल जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल बेल आइकन उसको प्रेस करना ना भूले। मिलता है अगली video में, आज के लिए इतना ही, नमस्कार।